मेरे पूरे सोशल मीडिया परिवार को Nidhi Shrimali का नमस्कार। आज मैं आपके सामने उपस्थित हुई हूँ एक विशेष ग्रह के राशि परिवर्तन के साथ, जो कि ग्रह हमारे जीवन में बहुत अधिक इम्पोर्टेंस रखता है। वो ग्रह है गुरु ग्रह और वर्तमान में गुरु अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान है और एक मई को गुरु अपनी सम राशि वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। एक मई वर्ष 2024 को गुरु दोपहर एक बज के पचास मिनट पर वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। 12 साल बाद गुरु शुक्र की राशि, जो कि उसकी सम राशि है, उसमें गोचर भ्रमण कर रहे हैं। 14 मई वर्ष 2025 को गुरु मिथुन राशि, जो कि उनकी सम राशि है, उसमें प्रवेश कर जाएंगे। गुरु किसी भी राशि में करीब 12 महीने तक रहते हैं, इसीलिए गुरु एक राशि में दोबारा आने में 12 वर्ष का समय लगाते हैं। गुरु विवाह कारक, संतान कारक, भाग्यवृद्धि कारक, धार्मिक कार्य, धन और ऐश्वर्य के कारक ग्रह माने गए हैं। और गुरु का ये राशि परिवर्तन हम सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गुरु हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव डालते हैं। तो जान लेते हैं कि गुरु इस बार कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों पर क्या प्रभाव राशि परिवर्तन कर डालेंगे। यानी मेष, वृषभ और मिथुन राशि का गुरु का राशि परिवर्तन के वीडियो मैं आपको दे चुकी हूँ, उस वीडियो का लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक भी दिए गए हैं, वहाँ जाकर अगर आपकी राशि मेष, वृषभ या मिथुन में से कोई एक है तो उस वीडियो का आप लाभ प्राप्त करें। आज मैं आगे बढ़ती हूँ और आज मैं आपको बताऊंगी कि कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों पर गुरु के इस राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव रहेगा। साथ ही कुछ उपाय भी आपको बताऊंगी जो कि गुरु के सकारात्मक इफेक्ट को बढ़ा सके और इस राशि परिवर्तन का आपको प्रॉपर लाभ भी प्राप्त हो सके। तो शुरू करते हैं कर्क राशि से। आपकी राशि के लिए गुरु आकर बैठे हैं आपके लाभ भाव में। यहाँ पर देखिए, आपकी राशि के लिए गुरु रोग भाव के और आपके भाग्य स्थान के स्वामी भी है। गुरु के लिए ऐसी मान्यता है कि गुरु की दृष्टियां सदैव कल्याणकारी रहती है, परंतु गुरु जहां बैठते हैं उस घर की स्थान हानि करते हैं, उस घर में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन लेकर आते हैं। गुरु लाभ भाव में बैठे हैं तो थोड़ा सा लाभ की स्थितियों को इफेक्ट कर सकते हैं। आपको तोल मोल कर अपने निवेश में सावधानी रखनी है, खर्च में सावधानी रखनी है और बहुत बैलेंस होकर चलना पड़ेगा, तभी गुरु के बेहतरीन और सुखद परिणामों को आप प्राप्त कर सकेंगे और अपने लाभ को सहेज कर रख सकेंगे, यानी ओवरऑल लाभ को आप बढ़ा सकेंगे।
वहीं मित्र मंडली अगर आपकी, आपके नए मित्र आपकी मंडली में जुड़ते हैं तो डेफिनेटली आपको ध्यान रखना है कि कौन से मित्र आपके हितैषी हैं और कौन से आपको एक डिस्टेंस बनाकर चलना है, यानी फॉर्मल रिलेशन बनाकर रखना है। ये भी आपको आना चाहिए। हालाँकि गुरु व्यक्ति को बहुत मैच्योर कर देते हैं, ज्ञान को बढ़ाते हैं, उसकी मैच्योरिटी लेवल को बढ़ाते हैं, तो इतना आप जज जरूर कर लेंगे। तो इस माह, इस गुरु के राशि परिवर्तन के दौरान इस साल आपको बहुत केयरफुल होकर मित्रों को बनाने में, मित्रों के चयन करने में आगे बढ़ना होगा। अब गुरु चूंकि आपके रोग भाव के स्वामी हैं, रोग भाव के स्वामी अपने से षष्ठम जाकर बैठे हैं। गुरु का अपने से षष्ठम जाकर बैठना इतना अच्छा नहीं, पर लाभ भाव में हर ग्रह अच्छे ही रिजल्ट देता है। आपको थोड़ा सा अपने गले का ध्यान रखना है, सर्दी जुकाम का ध्यान रखना है, पेट से संबंधित समस्याओं का ध्यान रखना है और चेस्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो, कोई इन्फेक्शन हो तो उसका ध्यान रखना है। बस बड़ी कोई समस्या आपको नहीं होगी। इस समय आपको अपने प्रतिद्वंदियों से भी सावधान रहना होगा, अपने कार्यों को गुप्त तरीके से करना होगा, तभी आप अपने कार्यों में अच्छी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं किसी भी चीज़ में तो डेफिनेटली सतर्क होकर चलना ही पड़ेगा, तभी आपको गुरु के बेहतरीन परिणाम प्राप्त होंगे। अब गुरु चूंकि आपके भाग्य स्थान के भी स्वामी है, भाग्य इस लाभ भाव में बैठा है, अपने से तृतीय जाकर बैठा है, बहुत ही बढ़िया, वो आपके भाग्य को बढ़ाएगा। इस समय लक फैक्टर आपका साथ देगा। नवीन कार्यों की शुरुआत के लिए भी ये समय अच्छा होगा। यानी इस समय अगर आप बहुत लंबे टाइम से सोच रहे हैं कि कुछ बड़ा, कुछ नया काम करना चाहिए, कुछ अपना खुद का स्टार्टअप आप शुरू करें, तो डेफिनेटली ये समय आपके लिए सपोर्टिव रहेगा। अचानक फंड की व्यवस्था हो जाएगी, फटाफट से आपके काम पूर्ण हो जाएंगे। इस समय अधूरे कार्यों से भी आपको अच्छा धन लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि वो कार्य गति पकड़ेंगे और पूर्ण हो जाएंगे। नए कार्यों को तो आप शुरू कर ही सकते हैं। जो युवक युवतियां हायर एजुकेशन की शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं उनके लिए ये वर्ष बहुत ही अच्छा रहने वाला है। लक्ष्य प्रदान भी कार्य करेंगे और सफलता भी हासिल करेंगे। यानी भाग्य स्थान के हिसाब से गुरु के रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलेंगे। अब आप सभी जानते हैं कि गुरु की दृष्टियां बहुत कल्याणकारी होती है, इसलिए गुरु की दृष्टियों पर आते हैं। तो लाभ भाव में बैठकर पंचम दृष्टि से गुरु आपके पराक्रम भाव को देखेंगे, वहीं सप्तम दृष्टि से गुरु आपके पंचम भाव को देखेंगे और नवम दृष्टि से गुरु आपके सप्तम भाव को देखेंगे।
यहाँ पर गुरु का पराक्रम भाव को देखना आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा। इस समय जल्दबाजी में डिसीजन लेने से आप बचेंगे। राजनीति से जुड़े हुए लोगों को अच्छा लाभ गुरु के इस राशि परिवर्तन का होने वाला है। ये वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटीज का रहेगा। कुछ बड़ा पद आपको इस समय मिल सकता है। पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद आपके भाई बहनों के साथ चल रहे हैं तो वो खत्म हो जाएंगे। उसका फैसला भी आपके पक्ष में जाएगा और छोटे भाई बहनों से बातचीत का रास्ता आप निकाल ही लेंगे, यानी बीच का रास्ता निकालेंगे जिससे रिश्तों में भी तनाव ना हो और पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों का निपटारा भी हो जाए। इस समय आपकी इच्छाएं पूरी होगी। इस वर्ष आप अपने कार्यों को सरलतापूर्वक संपन्न कर पाएंगे। गुरु सप्तम दृष्टि से आपके पंचम भाव को देखेंगे, जो कि है शिक्षा का, संतान का और आध्यात्म का। इस तीनों कार्यों में तेजी आएगी, यानी आप थोड़े से अधिक धार्मिक होते हुए दिखाई देंगे। छोटे-छोटे अनुष्ठानों में आप भाग भी लेंगे। थोड़ा आपका स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका रुझान होगा। कुछ प्रूफ आपको मिलेंगे जो कि आपको प्रैक्टिकलिटी से स्पिरिचुअलिटी की तरफ ले जाएंगे। और मैंने हमेशा बोला है कि जो व्यक्ति थोड़ा सा भी स्पिरिचुअल होता है उसके जीवन में नकारात्मकता बहुत अधिक नहीं बढ़ती। उतार चढ़ाव आते हैं पर एक पॉजिटिविटी उसके अंदर हमेशा बनी रहती है। इसीलिए अपने अंदर स्पिरिचुअलिटी को हमेशा बनाकर रखिए, जो कि आजकल के यूथ में थोड़ी सी कम होती जा रही है। परंतु कर्क राशि वालों को ये स्पिरिचुअलिटी प्राप्त हो जाएगी। आप भावुकता से भगवान से जुड़ेंगे और डेफिनेटली आप सकारात्मकता की तरफ आगे बढ़ेंगे। संतान से आपको सब समाचारों की प्राप्ति होगी। जो दंपत्ति संतान प्राप्ति की अभिलाषा कर रहे हैं, हो नहीं पा रही है, किसी न किसी बाधा का आप सामना कर रहे हैं, उनकी सभी बाधाएं इस वर्ष पूर्ण हो जा, दूर हो जाएगी और गुरु के बेहतरीन परिणामों से आपको एक स्वस्थ संतान की प्राप्ति होगी। वहीं शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन के क्षेत्र में आप अपने पेरेंट्स और टीचर का गौरव बढ़ाएंगे। वहीं जो शिक्षण व्यवसाय से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी ये समय बड़ी अपॉर्चुनिटीज का रहेगा। गुरु चूंकि आपके नवम सॉरी सप्तम भाव पर नवम दृष्टि डाल रहे हैं, इसीलिए ये सेवेंथ हाउस को भी पॉजिटिव करेंगे, प्रॉपर करेंगे, सही करेंगे। यानी सेवेंथ हाउस से संबंधित अगर समस्याएं चल रही है, चाहे वो विवाह से संबंधित हो, पार्टनरशिप से संबंधित हो, व्यापार से संबंधित हो, इन सभी मामलों में फैसला आपके पक्ष में जाएगा। अगर जीवन साथी के साथ में मतभेद रहते हैं तो अब वो दूर हो जाएंगे। विवाह योग्य हो चुके हैं तो इस साल आप परिणय सूत्र में बंध ही जाएंगे, यानी विवाह आपको आपका हो जाएगा और आपको मन चाहा लाइफ पार्टनर मिल जाएगा।
वहीं ये समय आपके व्यापार को अच्छी ऊंचाइयाँ दिलवाएगा, यानी गुरु के प्रभाव से आप अपने व्यापार को एक अच्छे लेवल तक पहुँचा पाएँगे। पर आप ध्यान रखिएगा, इसमें आपकी पर्सनल महादशा किस ग्रह की है, वो ग्रह किस स्थिति में आपकी कुंडली में बैठा है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। तो ये जो मैं परिणाम आपको जो प्रिडिक्शन बता रही हूँ गुरु के राशि परिवर्तन का, ये केवल और केवल गोचर की स्थितियों के आधार पर है, कॉमनली कई लोगों के लिए है जो कि कर्क राशि वाले हैं। तो ये पूरा के पूरा आपको हूबहू कॉपी टू कॉपी सही निकले ये जरूरी नहीं है, क्योंकि इसमें आपकी पर्सनल कुंडली का भी प्रभाव देखा जाएगा। पर ओवरऑल ये गुरु के राशि परिवर्तन के सभी कर्क राशि वालों को ये रिजल्ट मिलने वाले हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। पार्टनरशिप में जो भी आप काम करेंगे उसमें आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, चाहे वो जीवन साथी के साथ करें, चाहे आप किसी अन्य व्यक्ति के साथ करें। तो कर्क राशि वालों के लिए गुरु के रिजल्ट रहेंगे बहुत ही अच्छे और सकारात्मक। बस आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। तो गुरुवार के दिन आपको भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी के मंदिर जाना है। वहां पर भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्प अर्पित करें, पीली पोशाक चढ़ाएं और पीली वस्तु का दान वहां पे पुजारी जी को करें। ये कार्य करने से कर्क राशि वालों के लिए गुरु के इस राशि परिवर्तन के बहुत ही शुभ प्रभाव देखने को मिलेंगे। अब आ जाते हैं हम सिंह राशि पर। सिंह राशि वालों के लिए गुरु आकर बैठ रहे हैं आपके कर्म भाव में। देखिए, यहाँ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि गुरु केंद्र में बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं और यदि वे कर्म भाव में बैठे हो तो वे सबसे बेस्ट रिजल्ट देते हैं। तो सिंह राशि वालों के लिए ये समय शानदार सफलताओं से भरा दिखाई देगा, क्योंकि गुरु के बेस्ट रिजल्ट अब आपको मिलने वाले हैं। गुरु आपकी राशि के लिए पंचम और अष्टम भाव के स्वामी हैं, तो वे आपके करियर में आ रही बाधाओं को दूर करेंगे, ऑब्स्टिकल को खत्म करेंगे और आपके करियर को एक अच्छी ग्रोथ देंगे। वहीं लव रिलेशनशिप में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। विद्यार्थी वर्ग के लिए शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन से जुड़ी समस्याएँ दूर हो जाएगी। अगर आप बोर्ड्स के एग्जाम दे रहे हैं या फिर आपने कोई अपने लिए लक्ष्य निर्धारित किया है तो इस वर्ष आप इस लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेंगे। वहीं संतान सुख में आपके वृद्धि होगी। संतान प्राप्ति में कुछ समस्याएँ जरूर आएगी, परंतु फिर भी आप एक अच्छी और स्वस्थ संतान को प्राप्त जरूर करेंगे।
अब गुरु चूँकि आपके अष्टमेश हैं, अपने से तृतीय जाकर बैठे हैं, कर्म भाव में बैठे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं, इसीलिए यात्राएँ उद्देश्यपूर्ण, मंगल कारक और योग कारक रहेगी। इस समय आप अचानक धन लाभ भी प्राप्त करेंगे, जिससे आपको एकदम आश्चर्य हो जाएगा कि ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं था कि इतना लाभ हो जाएगा। वैसा लाभ आप इस समय प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। यदि आप खुद खड़े रहकर अपने कार्यों को करेंगे तो डेफिनेटली लाभ की स्थितियाँ भी बढ़ती चली जाएगी। ससुराल वालों से संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे। अब आते हैं गुरु की दृष्टियों पर। गुरु की पंचम दृष्टि आपके पराक्रम भाव पर पड़ेगी, सॉरी आपके धन स्थान पर पड़ेगी और वे आपके धन में निरंतर वृद्धिदायक रहेगी। यानी रोजमर्रा का लाभ आपका बढ़ता हुआ दिखाई देगा, उन्नति का ग्राफ बढ़ेगा, वर्क प्लेस पर कुछ बड़ी बड़ी और अच्छी अपॉर्चुनिटीज आपके हाथ आएगी। रिश्तेदारों से समाचारों की प्राप्ति होगी। विवाह योग्य हो चुके हैं तो आपको मनचाहा लाइफ पार्टनर भी मिल सकता है, शादी सगाई जैसे न्योते भी प्राप्त होंगे। वहीं इस समय आप जो भी कार्य करेंगे उसको हर व्यक्ति सराहेगा, यानी सोच समझकर कार्य करेंगे, इंपल्सिव होकर नहीं सोचेंगे, बहुत धैर्य से शांति से डिसीजन लेंगे, जिससे वो डिसीजन सकारात्मक भी होंगे और कई लोगों के लिए आप प्रेरणा स्रोत भी बन जाएंगे। अब गुरु सप्तम दृष्टि से आपके सुख स्थान को देखेंगे, यानी इस वर्ष अगर आपने कुछ सोच रखा है कि भाई मुझे वाहन खरीदना है, भूमि खरीदनी है, नया घर खरीदना है, तो ये सारे सपने आपके पूरे होने वाले हैं। माँ से भी आर्थिक लाभ आपको मिलेगा, वो आपके सपोर्ट में दिखाई देगी। यानी फाइनेंशियली जब जब आपको जरूरत होगी वो आपके साथ खड़ी होगी और आपको सपोर्ट करेगी। वहीं इस समय लग्जरी में भी वृद्धि होगी, वर्क प्लेस पर भी आपके कार्यों को सराहा जाएगा, एक टीम वर्क की तरह आप काम करेंगे तो एक लीडरशिप की क्वालिटी भी आप में बढ़ती हुई दिखाई देगी, इंक्रीज होगी। अब गुरु चूंकि नवम दृष्टि से आपके रोग भाव को देख रहे हैं तो डेफिनेटली रोगों में आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। यानी अब तक आप परेशान हो रहे थे, आपको दवाई नहीं लग रही थी, आप हॉस्पिटल के चक्कर काट काट के परेशान हो गए, तो अब आप रिलैक्स हो जाएंगे। आपको कोई भी किसी स्पेसिफिक डॉक्टर की दवाई लग जाएगी और डेफिनेटली स्वास्थ्य लाभ मिलेगा। अपने आप को आप एनर्जेटिक भी महसूस करेंगे। इस समय जो भी प्रतिद्वंदी होंगे उनको आप हमेशा हराएंगे। आप अपने कार्यों में इतनी सजगता दिखाएंगे, इतनी सावधानी के साथ कार्य करेंगे कि उनको किसी भी काम में खलल डालने का मौका मिलेगा ही नहीं। मातृ पक्ष से आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, ननियाल से सपोर्ट मिलेगा।
वहीं इस समय आपकी इच्छाएँ भी पूर्ण होती हुई दिखाई देगी। और गुरु चूँकि कर्म भाव में बैठे तो प्रमोशन, इंक्रीमेंट, मनचाही ट्रांसफर, गवर्नमेंट जॉब मिलने के बहुत अच्छे योग बनाएँगे। तो सिंह राशि वालों के लिए ये जो गुरु का राशि परिवर्तन है और ये एक साल है, ये बहुत अच्छा रहने वाला है। अब आप गुरु के इन परिवर्तनों को, इस इफेक्ट को और पॉजिटिव कैसे बनाएं, उसके बारे में मैं आपको उपाय बता रही हूँ, उसे आप जरूर कीजिएगा। तो गुरुवार के दिन आप सत्यनारायण की कथा खुद भी कह सकते हैं या फिर अपने घर में करवा सकते हैं, ये आप जरूर करें। केले के वृक्ष की आपको पूजा आराधना करनी चाहिए और भगवान विष्णु की पूजा आराधना विशेष रूप से करें तो आपको गुरु के और भी अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे। अब आ जाते हैं कन्या राशि पर। अब कन्या राशि वालों की अगर मैं बात करूं तो गुरु आपके भाग्य स्थान में बैठे हैं। देखिए, यहाँ पर गुरु भाग्य स्थान में बैठकर थोड़ा सा जहाँ बैठते हैं उस घर को अप डाउन करते हैं, उतार चढ़ाव की स्थितियां जरूर रहेगी। इसीलिए आपको इतना जरूर कहूंगी कि आपको कर्म प्रधान जरूर बनना होगा। लक फैक्टर को थोड़ा ज़्यादा ना आजमाएं और बहुत ज़्यादा रिस्की कामों में निवेश करने से आपको बचना होगा। अब कन्या राशि के लिए गुरु आपके सुखेश भी हैं और सप्तमेश भी हैं और गुरु त्रिकोण में आकर बैठे हैं। तो सुखेश के हिसाब से गुरु बैठे हैं अपने से षष्ठम, पर फिर भी गुरु चूंकि त्रिकोण में बैठे हैं इसीलिए आपके सुखों के कार्यक्रम लगातार चलते रहेंगे, यानी फाइनेंशियली आप अपने आप को सिक्योर ही महसूस करेंगे, आर्थिक रूप से आप उन्नति करेंगे। कोई प्रॉपर्टी से संबंधित डिस्प्यूट का मामला है तो वो अब समाप्त हो जाएगा। माँ के साथ संबंध कभी-कभी उतार चढ़ाव भरे जरूर रहेंगे, पर ओवरऑल बहुत सपोर्टिव रहेंगे। यानी एक वर्ष तक आप भूमि, पवन, वाहन जैसे सुखों से परिपूर्ण रहेंगे। बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। गुरु चूंकि सप्तम भाव के स्वामी है, अपने से तृतीय बैठे हैं। देखिए, सेवंथ हाउस का लॉर्ड त्रिकोण में जाकर बैठा है। बहुत बढ़िया, शानदार परिणाम आपको मिलेंगे। खासकर जो बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए ये समय बहुत ही अच्छा होगा। बिजनेस में लगातार वृद्धि करेंगे। वहीं लाइफ पार्टनर के साथ आपकी ट्यूनिंग बहुत अच्छी होगी, विवाह के योग बन जाएंगे। तो जो युवक युवतियां सोच रहे हैं कि इस साल शादी करेंगे, उनका सपना पूरा हो जाएगा और आपको मन चाहा अच्छा लाइफ पार्टनर मिल जाएगा। वहीं दाम्पत्य सुख आप भरपूर प्राप्त करेंगे। पार्टनरशिप में किए गए कार्यों में थोड़ा सा संभल कर अगर पार्टनर का चयन करेंगे तो अच्छा लाभ प्राप्त करेंगे, क्योंकि राहु आपके सप्तम भाव में बैठे हैं, इसीलिए आपको थोड़ा पार्टनरशिप में संभल कर चलने की आवश्यकता रहेगी। पर बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव का सामना नहीं करना पड़ेगा। एक साथ मिलकर अच्छी ग्रोथ करेंगे, अपने व्यापार को, अपने बिजनेस को, अपने काम को अच्छे तरीके से आगे ले जाएंगे।
अब गुरु की दृष्टियों पर आ जाते हैं। देखिए, कन्या राशि वालों के लिए ये वर्ष जो गुरु का राशि परिवर्तन हुआ है ये बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि गुरु पंचम दृष्टि से आपके लग्न को देखेंगे और सभी जानते हैं गुरु की दृष्टियां बहुत कल्याणकारी होती है, खासकर पंचम और नवम दृष्टि तो बहुत ही अच्छी होती है। और वो पंचम दृष्टि पड़ रही है आपके लग्न पर, और लग्न व्यक्ति की पर्सनैलिटी का आईना होता है। तो कन्या राशि वालों के लिए ये साल बहुत ही शानदार रहेगा। मैच्योरिटी लेवल बढ़ेगा, डिसीजन मेकिंग इंप्रूव होगी, आपके डिसीजन लोगों के द्वारा सराहे जाएंगे। एक आप अपनी अच्छी पहचान बना पाएंगे समाज में और सही डिसीजन से आप आर्थिक लाभ भी प्राप्त करेंगे, जिससे मान सम्मान, यश, ऐश्वर्य सबकी प्राप्ति होगी। ओवरऑल व्यक्तित्व इतना आकर्षक हो जाएगा कि हर व्यक्ति आपको फॉलो करने का प्रयास करेगा। कई गुण जो कि अब तक लोगों को आपके नजर नहीं आ रहे थे वो अब आना प्रारंभ हो जाएंगे। अब गुरु पंचम सप्तम दृष्टि से आपके पराक्रम भाव को ठीक करेंगे। यहाँ पर विवादों से मुक्ति मिलेगी, भाई बहनों के साथ संबंध सुधरेंगे, कोई भी काम आपका नहीं अटकेगा। यानी आपने बहुत लंबे टाइम से कुछ काम करने का सोचा है कि मेरे को ये करना ही है, मेरी बहुत इच्छा है, वो इच्छा आपकी पूर्ण जरूर करेंगे। तो गुरु का ये सपोर्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। राजनीति से संबंधित और राजनीति से जुड़े हुए लोगों के लिए ये समय शानदार परिस्थितियों से भरा रहेगा। ये एक साल आपके लिए बहुत ही अच्छा करियर के तौर पर, राजनीति के तौर पर जाएगा। अब गुरु की नवम दृष्टि आपके पंचम भाव पर पड़ रही है। गुरु खुद एक ज्ञान के देवता है। पंचम भाव से हम शिक्षा को जोड़ते हैं तो शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन में बड़ी सफलता छात्रों को मिलेगी। छात्र छात्राएं इस समय जो भी लक्ष्य निर्धारित करके चल रहे हैं वो लक्ष्य आपका जरूर पूरा होगा। इवन टीचर्स भी प्रसिद्धि प्राप्त करेंगे। शिक्षण व्यवसाय में जो डेडिकेशन से और ईमानदारी से लगे हुए हैं उनके लिए ये वर्ष स्वर्णिम वर्ष निकलेगा। संतान से संबंधित शुभ समाचारों की आप प्राप्ति करेंगे और चाइल्ड प्लानिंग कर रहे दंपतियों के लिए ये साल खुशखबरी लेकर आएगा। काम आपके फटाफट से होते दिखाई देंगे और कामों में आ रही बाधाएं दूर हो जाएगी। कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में पुरस्कृत किया जा सकता है। आपके कार्यों को सामाजिक तौर पर सराहा जा सकता है। विश्व में इवन आप अपनी एक अलग पहचान इस साल बनाते हुए दिखाई देंगे। पर मैंने आपको बताया कि काफी हद तक आपकी खुद की पर्सनल कुंडली में चल रही महादशा का इफेक्ट भी मायने रखता है। और यहाँ मैं दे रही हूँ गोचर से संबंधित गुरु के राशि परिवर्तन की जानकारी, जो कि कई सारे कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के लिए है। तो आपको अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका में ग्रहों को भी ध्यान में रखना है और उस हिसाब से आपको गुरु के रिजल्ट मिल जाएंगे। मैं कॉमनली ये सारे रिजल्ट आपको बता रही हूँ।
अब आपको क्या उपाय करना चाहिए? तो कन्या राशि वालों को गुरु के और भी अच्छे और बेहतरीन परिणाम मिले तो आप गुरुवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जलाएं और तीन परिक्रमा पीपल की जरूर निकालें। साथ ही पीपल को रोजाना जरूर सींचें। अगर आपने ये कार्य कर लिया तो सदैव भगवान विष्णु की कृपा रहेगी और गुरु हमेशा आपको पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। तो ये है कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के लिए गुरु के राशि परिवर्तन की जानकारी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में जाकर मुझे जरूर बताएं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।